हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ, सिर्फ पाँच मिनट में ये रेसिपी बन जाती है और इतनी हेल्दी रेसिपी है, एनर्जी से भरपूर है। इसको आप energy drink भी कह सकते हैं। आप गर्मियों में इसको बच्चों को पिलाएंगे तो वो स्ट्रॉन्ग होगी उनकी बॉडी और उनका इम्यूनिटी सिस्टम भी बहुत मजबूत होगा। देखिए कितनी बढ़िया बनी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो please like share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं। तो मैंने बीस बादाम रात को भिगो दिए थे और तीन anjeer. बादाम की तासीर भी ठंडी रहती है और anjeer भी खाने में बहुत फ़ायदे हैं। तो पहले हम बादाम के छिक्कल निकाल लेंगे क्योंकि हम इसका छिक्कल यूज़ नहीं कर रहे हैं। आप चाहें तो गर्म पानी में तुरंत भी एक घंटा, आधे दस पंद्रह मिनट पहले भी भिगो सकते हैं, पर रात को भिगो देंगे तो इससे क्या बादाम की तासीर ठंडी हो जाती है, क्योंकि वैसे बादाम गर्म रहता है। देखिए हमने सारे छिक्कल निकाल दिए हैं। तो अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। जो गोंद कतीरा लिया है मैंने, गोंद कतीरा भी काफ़ी फ़ायदेमंद करता है, गर्मियों में खाना ज़रूर चाहिए क्योंकि इसकी तासीर भी ठंडी रहती है। इसको भी मैंने एक चम्मच रात को भिगो दिया था और ये फूल के डबल हो जाता है। मैंने एक चम्मच ही डाला था, देखिए कितनी क्वांटिटी इसकी डबल हो गई है। देखिए उसको भी साइड में रखते हैं तथा बाकी की तैयारी करते हैं। मैंने एक जार लिया है छोटा, सारे बादाम को हम इसमें डाल देंगे। जो anjeer हमने भिगो के रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे। और दो चम्मच मैं मिश्री ले रही हूँ। मिश्री की तासीर भी ठंडी रहती है और दिमाग को भी ठंडा रखती है और हड्डियों को भी ये मजबूत करती है। तो आप मिश्री का ही यूज़ करिए तो ज़्यादा अच्छा होगा, वरना आप शक्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा दूध डाल देंगे जिससे इसका हम पेस्ट बना सकें। तो दूध थोड़ा सा ज़्यादा कम हो सकता है पेस्ट बनाने की, आप ज़रूरत पड़े तो और भी ऐड कर सकते हैं। एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनाना है, टुकड़े वगैरह नहीं रहना चाहिए वरना बच्चे पीते नहीं हैं, फिर बहुत नाटक करते हैं पीने में। तो हमारा एकदम बढ़िया सा पेस्ट बन चुका है, इसको साइड में रखेंगे तथा बाकी की तैयारी करते हैं। तो मैंने एक बड़ा जार लिया है, इसमें मैं पाँच चम्मच गोंद कतीरा ले रही हूँ। तो क्वांटिटी आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं पाँच चम्मच का यूज़ कर रही हूँ। गोंद कतीरा ज़रूर खाना चाहिए गर्मियों में क्योंकि ये बहुत ठंडा रहता है, हड्डियों को मजबूत करता है, पेट की सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है। अब सारे हमने बादाम और anjeer का जो पेस्ट बनाया था उसको भी इसमें डाल देंगे। तो हमने सारा पेस्ट डाल दिया। अब थोड़ा सा दूध डाल देंगे, ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे वरना क्या जार में से फिर निकलेगा। अभी हम सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स करना है। अब इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे रुक रुक कर, जिससे एकदम बढ़िया सा पेस्ट बन के तैयार हो जाए, मतलब सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएँ। देखिए हमारा shake बन चुका है, कितना बढ़िया दिख रहा है। चलिए अब इसको ग्लास में हम ट्रांसफ़र करते हैं। तो इसको हम ग्लास में डाल देंगे। आप आइस वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं बच्चों को आइस नहीं देती हूँ दूध में डाल के, क्योंकि ऑलरेडी मैं ठंडे दूध का ही इस्तेमाल करती हूँ इसलिए। तो हमने देख गिलास में डाल दिया है। अब एक एक चम्मच मैं इसमें गोंद कतीरा डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालिए, वरना इसके बिना भी आप बच्चों को ऐसे ही पिला सकते हैं। अगर आपके बच्चे ऐसे नहीं खाएँ, हमने मिक्सी में ऑलरेडी डाल दिया था। अब इसको बादाम से डेकोरेट कर देंगे जिससे देखने में और भी अच्छा लगे। तो देखा कितना झटपट हमारा बादाम का shake बन गया, सिर्फ पाँच मिनट लगे और इतना हेल्दी रेसिपी है। बच्चों को ये ठंडा रखेगा, उनकी हड्डियाँ भी मजबूत करेगा और उनके दिमाग को भी तेज़ करेगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.